हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम Arjun है और आज आपको दिखाने के लिए मेरे पास ये स्मार्ट वॉच है। ये स्मार्ट वॉच कम फ़ोन ज़्यादा है क्योंकि आप इसमें SIM डाल सकते हैं और SIM डाल के इससे आप कॉल्स कर सकते हैं, मोबाइल डाटा के थ्रू इसमें नेट चला सकते हैं। इसके अलावा इसमें built in Wifi भी है तो आप डायरेक्ट इंटरनेट से कनेक्ट भी हो सकते हैं। इसके अलावा इसमें ड्यूल कैमरा सिस्टम है, इसमें built in android है और भी बहुत सारे फीचर्स है जो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो अपलोड करूं तो आपको पता लग जाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले वॉच की डिज़ाइन के बारे में बात करते हैं। वॉच के फ्रंट साइड में आप देखेंगे तो ऊपर आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा। नीचे की तरफ बीच में आपको कैपेसिटिव टच बटन देखने को मिलता है। बीच में आपको टच डिस्प्ले दी गई है। ये एक 1.54 इंच की आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले है जिसका 240 बाई 240 पिक्सल्स का रेजोल्यूशन है। डिस्प्ले क्वालिटी मुझे ठीक लगी, बस वॉच के फ्रंट कैमरा और कैपेसिटिव बटन के कारण थोड़े बेजल्स वॉच में ज़्यादा दिए गए हैं। वॉच की जो फ्रेम है वो एल्यूमिनियम से बनी है और इस साइड में आप देखेंगे तो ऊपर आपको एक बटन मिलता है, उसके नीचे आपको एलईडी फ्लैश मिलता है, इसके नीचे आपको एक सेकेंडरी कैमरा मिलता है जो साइड में दिया गया है। वॉच की दूसरी तरफ देखेंगे तो आपको यहाँ ऊपर एक माइक देखने को मिलता है। बाकी ये साइड बिल्कुल प्लेन दी गई है और वॉच साइड से दिखने में कुछ इतनी मोटी लगती है जो नॉर्मल स्मार्ट वॉच के मुकाबले में काफी मोटी है। इसका कारण है इसके अंदर की टेक्नोलॉजी, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। वॉच के बैक साइड में ऊपर आपको मैग्नेटिक कनेक्टर मिलता है, उसके नीचे टेम्परेचर सेंसर और राइट साइड में हार्ट रेट सेंसर दिया गया है। इसके नीचे आपको SIM स्लॉट मिलता है जिसके ऊपर कवर दिया गया है। इस कवर को आप यहाँ से साइड से खींच कर हटा सकते हैं। कवर हटाने के बाद आप यहाँ नैनो SIM डाल सकते हैं और इसे अपने फोन के जैसे यूज कर सकते हैं। ये watch 4G SIM support के साथ आती है। SIM कवर को ऊपर से प्रेस करके आप इसे फिर से टाइट बंद कर सकते हैं। वॉच के बैक साइड में ऊपर आपको कार्बन फाइबर जैसा टेक्सचर देखने को मिलता है जो दिखने में काफी अच्छा लगता है। वॉच में नीचे इस तरफ आपको बिल्ट इन स्पीकर भी देखने को मिलता है। वॉच के जो बैंड्स है वो काफी सॉफ्ट और इसकी साइज के हिसाब से काफी मोटे दिए गए हैं जो इसको आराम से आपके हाथ पर रख सके। तो काफी स्ट्रॉन्ग और फ्लेक्सिबल बैंड्स आपको इस वॉच के साथ मिलते हैं। और जो आप बक्कल देख रहे हैं ये भी मेटल से बना है, तो काफी क्वालिटी वाइज ध्यान दिया गया है इसके ऊपर। वॉच हाथ में पहनने के बाद कुछ इस तरह की दिखती है। वॉच इतनी मोटी होने के बाद भी मुझे इसका कंफर्ट हाथ में अच्छा लगा। तो दोस्तों, वॉच के डिज़ाइन के बारे में ये सब था। चलिए अब इसे ऑन करते हैं। वॉच को ऑन करने के लिए आपको साइड बटन को कुछ सेकंड्स तक प्रेस करके रखना है। इसके बाद आपको वॉच की स्क्रीन पर एंड्रॉयड का लोगो शो हो जाएगा और कुछ सेकंड्स में ये वॉच ऑन हो जाएगी। तो दोस्तों, वॉच ऑन हो चुकी है और ऑन होते ही आपको डिस्प्ले पर वॉच फेस देखने को मिल जाता है। वॉच फेस पर कुछ सेकंड्स तक प्रेस करके आप वॉच के सभी वॉच फेसेस देख सकते हैं और जो आपको पसंद आए आप उस पर टैप करके उसे करंट वॉच फेस सेलेक्ट कर सकते हैं।
डिस्प्ले के टॉप पर स्वाइप डाउन करके आप नोटिफिकेशन सेंटर ओपन कर सकते हैं, जिसमें आप सभी नोटिफिकेशंस चेक कर सकते हैं। ऊपर आप सभी शॉर्टकट कंट्रोल्स देख सकते हैं और इन पर स्वाइप डाउन करके आप सभी कंट्रोल्स को बड़ा कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको Wifi कंट्रोल मिलता है, जहां से आप डायरेक्ट Wifi को ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद आपको ब्लूटूथ कंट्रोल मिलता है, फिर do not disturb है, ऊपर आपको ब्राइटनेस स्लाइडर देखने को मिल जाता है, बिल्कुल आपके एंड्रॉयड फ़ोन की तरह। कंट्रोल्स पर स्वाइप राइट करके आप और कंट्रोल्स देख सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको टॉर्च का कंट्रोल मिलता है, जिस पर टैप करके आप वॉच की एलईडी लाइट को ऑन कर सकते हैं। वॉच में आपको एक्चुअल एलईडी लाइट मिलती है, बाकी स्मार्ट वॉच की तरह इसकी डिस्प्ले वाइट नहीं होती है, जो कि मुझे बहुत पसंद आई और काफ़ी ब्राइट लाइट आपको इसमें देखने को मिलती है। इसके बाद अगर आपने इस वॉच में SIM डाल रखी होगी तो आप यहाँ से उसे एक्सेस कर सकते हैं। लास्ट में आपको एयरप्लेन मोड देखने को मिलता है, इस पर सिंगल टैप करके आप इसे ऑन और ऑफ कर सकते हैं। कंट्रोल्स पर स्वाइप अप करके आप सभी कंट्रोल्स को बंद कर सकते हैं और फिर से स्वाइप अप करके आप नोटिफिकेशन सेंटर को बंद कर सकते हैं। वॉच फेस पर स्वाइप डाउन करके आप डेट और बैटरी वगैरह चेक कर सकते हैं। ऐसे ही वॉच फेस पर स्वाइप अप करके आप कुछ और कंट्रोल्स एक्सेस कर सकते हैं, जैसे एयरप्लेन मोड ऑन ऑफ कर सकते हैं, Wifi को भी डायरेक्ट यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ ब्लूटूथ कंट्रोल है और बीच में दिए गए बटन पर टैप करके आप वॉच की रैम को क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा वॉच में आपको बिल्ट इन जीपीएस भी मिलता है, जिसे आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से आप मोबाइल डाटा को ऑन कर सकते हैं और यहाँ से आप वॉच को साइलेंट कर सकते हैं। वॉच फेस पर लेफ्ट स्वाइप करके आप वॉच की सभी एप्लीकेशंस देख सकते हैं, जिसमें सबसे पहले आपको फोन ऐप मिलती है। ये सेम एंड्रॉइड फोन के जैसी ऐप है, जिसमें आप यहाँ पर फेवरेट, यहाँ रिसेंट और यहाँ से अपने कॉन्टैक्ट्स देख सकते हैं या फिर ऊपर से कॉन्टैक्ट सर्च भी कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे कीपैड आइकन पर क्लिक करके डायरेक्ट यहाँ पर नंबर डायल करके SIM के थ्रू कॉल कर सकते हैं। अगर आपको ऐप में बैक जाना है तो आपको बीच में एक बटन मिलता है, इस पर टैप करके आप बैक जा सकते हैं। वॉच में आपको एंड्रॉइड फोन वाली सभी सेटिंग्स भी देखने को मिलती है, जिसमें सबसे ऊपर आपको नेटवर्क और इंटरनेट सेटिंग मिलती है, जहां से आप Wifi, मोबाइल डाटा को ऑन ऑफ कर सकते हैं। चलिए आपको एक बार इस वॉच की डिटेल्स दिखा देता हूं, जो आप सिस्टम में अबाउट के अंदर जाकर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर इसका मॉडल नंबर देख सकते हैं जो X89-2 है। इसमें एंड्रॉइड वर्जन 9 इंस्टॉल्ड है। इस वॉच में आपको एक जी बी रैम और सोलह जी बी इंटरनल स्टोरेज मिलती है। अगर आप वॉच की वॉल्यूम एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप ऑडियो सेटिंग में जाकर कर सकते हैं। यहाँ आपको सभी कंट्रोल्स की वॉल्यूम देखने को मिल जाएगी, जिसे आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वॉच में सभी बेसिक एप्लीकेशंस मिल जाती है जो आपके एंड्रॉइड फोन में होती है, जैसे कैलेंडर ऐप है, मैसेजिंग है, फाइल एक्सप्लोरर है, जिसके अंदर आप अपनी वॉच के फाइल सिस्टम को एक्सप्लोर कर सकते हैं। जैसे यहाँ आप इमेजेस देख सकते हैं, अपनी सभी ऑडियो फाइल्स को एक जगह देख सकते हैं और इजीली अपने वॉच के फाइल सिस्टम को यहाँ से नेविगेट कर सकते हैं। वॉच में आपको डेडिकेटेड कैमरा ऐप भी मिलती है, जिस पर क्लिक करते ही वॉच का कैमरा ऑन हो जाएगा। अभी आप देख सकते हैं साइड वाला कैमरा ऑन है। कैमरे की क्वालिटी वीजे टाइप है, बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं है, पर वॉच के हिसाब से ये कैमरा मुझे अच्छे लगे। ऊपर टॉप राइट कॉर्नर आइकन पर क्लिक करके आप वॉच के कैमरा को स्विच कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं इस तरह का इसका फ्रंट कैमरा है। यहाँ इस वीडियो रिकॉर्डिंग आइकन पर क्लिक करके आप वीडियो रिकॉर्डर ऑन कर सकते हैं और डायरेक्ट वॉच से वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन भी आपको दोनों कैमरा में मिलता है, चाहे आप साइड वाले कैमरा में हो या फिर फ्रंट कैमरा में हो। वॉच के स्पीकर्स की लाउडनेस काफ़ी अच्छी दी गई है, थोड़ी सी क्लियरिटी और ज़्यादा अच्छी होती तो और अच्छा लगता।
Watch का हार्ट रेट सेंसर भी मुझे एक्यूरेट लगा और इसके लिए आपको एक ऐप मिलती है। इस ऐप के अंदर स्टार्ट बटन पर क्लिक करते ही ये वॉच हार्ट रेट मेजर करना स्टार्ट कर देती है। हार्ट रेट मेजरिंग में कुछ सेकंड्स का टाइम लगता है और मेजरमेंट के टाइम आपको अपने हाथ को स्टेबल रखना है। थोड़ा सा इस ऐप का यूजर इंटरफेस मुझे पुराना सा लगा, थोड़ा न्यू होता तो और ज़्यादा अच्छा लगता। जैसे आप देख सकते हैं हार्ट रेट मेजर हो चुकी है। वॉच में आपको पेडोमीटर भी मिलता है, जिसके कारण आप अपने टोटल स्टेप काउंट चेक कर सकते हैं। पेडोमीटर के कारण वॉच आपको बिल्कुल एक्यूरेट स्टेप काउंट दिखाती है। चलिए अब आपको मैं इसकी टेम्परेचर ऐप दिखाता हूँ, जिसका यूज़ करके आप अपनी बॉडी का टेम्परेचर मॉनिटर कर सकते हैं। टेम्परेचर मॉनिटरिंग में कुछ सेकंड्स का टाइम लगता है। तो दोस्तों मेरा टेम्परेचर आ चुका है जो कि सेल्सियस में शो हो रहा है और 36.48 डिग्री आया है जो कि नॉर्मल टेम्परेचर है। क्योंकि ये एंड्रॉयड वॉच है तो इसमें आपको Browser तो मिलेगा ही, तो इतनी सी स्क्रीन में आप ब्राउजिंग भी कर सकते हैं और अपनी पसंद की वेबसाइट को इस वॉच में ओपन करके यूज़ कर सकते हैं। ऊपर यूआरएल पर क्लिक करते ही फुल साइज कीबोर्ड ओपन हो जाता है और आप यहाँ से इतनी छोटी सी स्क्रीन होने के बाद भी ईजिली टाइप कर सकते हैं। वॉच की डिस्प्ले की इतनी छोटी साइज होने के बाद भी आप इसमें वेबसाइट्स को आराम से देख सकते हैं। वॉच में आपको Play Store भी मिलता है जिसमें आप sabhi Android Apps देख सकते हैं। तो आप चाहे वो ऐप इस वॉच में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। जो ऐप आप अपने फ़ोन में चलाते हैं वही सेम ऐप आप इसमें भी डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैं चाहूँ तो इसमें WhatsApp डाउनलोड कर सकता हूँ और बिल्कुल फ़ोन वाला WhatsApp मुझे इस वॉच के लिए देखने को मिलेगा, जिसे मैं इंस्टॉल बटन पर क्लिक करके वॉच में डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकता हूँ। वॉच में आपको eight zero two dot eleven B G N wifi मिलता है जो इस वॉच के हिसाब से काफ़ी फास्ट है और ये बिल्कुल फ़ोन वाला Wifi है। तो आप देख सकते हैं कि ऐप कितनी जल्दी इंस्टॉल हो रही है। तो दोस्तों WhatsApp इंस्टॉल हो चुका है। सबसे नीचे जाकर आप WhatsApp देख सकते हैं, बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन इसका इंस्टॉल हुआ है। नीचे यहाँ से आप इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सेप्ट कर सकते हैं और यहाँ पर अपना नंबर डालकर WhatsApp को ऑन कर सकते हैं। वॉच में मैंने BGMI भी इंस्टॉल की थी और वो भी आप इस वॉच में प्ले कर सकते हैं। उतनी स्मूथ तो प्ले नहीं होगी क्योंकि ये हैवी ग्राफिक गेम है और वॉच का जीपीयू इतना पावरफुल नहीं है, पर वॉच में ऐसी गेम्स को ओपन कर पाना ही बहुत बड़ी बात है। वॉच में आप Instagram भी चला सकते हैं और इसमें Instagram ऐप कुछ इस तरह की दिखती है। जैसे आप देख सकते हैं Instagram में सभी चीज़ें चल रही है। इसमें मैं सभी पोस्ट देख सकता हूँ, साथ ही साथ मैं वॉच में रील्स भी देख सकता हूँ। यहाँ से मैं मेरी प्रोफाइल ओपन कर सकता हूँ। आप चाहें तो लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मुझे Instagram पर फॉलो भी कर सकते हैं। चलिए एक बारी वॉच में यूट्यूब भी इंस्टॉल करके देखते हैं कि कैसा चलता है। दोस्तों यूट्यूब ऐप वॉच में इंस्टॉल हो चुकी है और इतनी सी स्क्रीन में आप देख सकते हैं सभी कंट्रोल्स दिख रहे हैं और इसमें मैं इजीली नेविगेट कर सकता हूँ। वॉच में वीडियो कुछ इस तरह की दिखती है और आप देख सकते हैं सभी लेटेस्ट कंट्रोल्स इसके वीडियो प्लेयर में दिख रहे हैं। तो सेम यूट्यूब ऐप जो आपके फ़ोन में चलती है वो इस वॉच में चल रही है। वॉच में आपको फेस अनलॉक भी दिया गया है जो आप इस फेस अनलॉक ऐप में जाकर सेट कर सकते हैं। सबसे पहले स्क्रीन लॉक सेट करना है जो मैं पिन सेट कर रहा हूँ। पिन सेट करने के बाद आपको अपना फेस स्कैन करने का यूजर इंटरफेस दिखेगा जिसमें आपको अपने फेस को अलाइन करना है और वॉच आपका फेस रजिस्टर कर लेगी। अब अगर मैं वॉच की डिस्प्ले को ऑन करूंगा तो लॉक स्क्रीन शो होगी और वॉच के सामने मेरे फेस को लाकर वॉच को अनलॉक कर पाऊंगा।
Watch में आपको मैग्नेटिक चार्जर मिलता है जो आपकी वॉच के पीछे अटैच होता है। इसके बाद आपकी वॉच चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप इस वॉच को अपने फ़ोन के जैसे यूज़ करते हैं तो आपको आराम से दो दिन का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। बाकी बैटरी टोटली आपके यूजेस पर डिपेंड करती है। तो दोस्तों ये सब था इस वॉच के बारे में। बाकी वॉच में एंड्रॉइड है तो इसको आप चाहें वैसे यूज़ कर सकते हैं। इसका कॉम्पैक्ट यूजर इंटरफेस मुझे काफ़ी ईजी टू यूज़ लगा और वॉच चलने में मुझे स्मूथ लगी। ये वॉच Carlson Raulen इंडिया में लॉन्च कर रही है, जिसकी एमआरपी सात से आठ हज़ार के बीच होगी। वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने इसकी लिंक दे रखी है, वहाँ जाकर आप इसके बारे में और जान सकते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको पता लग जाए। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे Instagram पे फॉलो करके पूछ सकते हैं, मैं आप सबके रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। फिर मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।